नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों, आज मैं आपको ganesh ji ki kahani सुना रहा हूँ। एक समय की बात है, एक गाँव में एक बुढ़िया माई अपने बेटे बहू के साथ रहती थी। उसका बेटा दूसरे गाँव में कमाने के लिए गया हुआ था। इधर पीछे से बुढ़िया माई बहू के साथ घर में अकेली थी। बहू उसे खाना भी नहीं देती थी, सारा बना हुआ खाना अकेली खा लेती थी और थोड़ा सा जमीन पर गिरा देती थी। जब सास भोजन के लिए पूछती तो वह चूहों का झूठा नाम लगा देती, कहती खाना तो रखा था माँ जी, शायद चूहे खा गए। बुढ़िया माई श्री गणेश जी की परम भक्त थी। सुबह शाम गणेश जी महाराज जी की पूजा अर्चना किया करती थी। एक दिन एक डाकिया चिट्ठी लेकर आया। उस चिट्ठी में लिखा था कि उसका बेटा वापस आ रहा है। यह सुनकर बुढ़िया माई बहुत खुश हो गई। उधर उसकी पत्नी ने सोचा कि पति के आने से पहले वह घर का सारा काम कर लेगी। यह सोचकर वह रात को जल्दी सो गई। दूसरी तरफ भगवान श्री गणेश जी यह सब अपनी दिव्य दृष्टि से देख रहे थे। उन्होंने सोचा कि हर रोज यह खाना अकेली खा जाती है और सारा इल्जाम मेरे मासूम चूहों पर लगा देती है और इस बेचारी बुढ़िया को भूखे रखती है। आज इसे सबक सिखाना चाहिए। बहू हर दिन साड़ी को खूंटी पर टांग कर सोती थी। उसने उस दिन भी वैसा ही किया। उसके सोते ही भगवान श्री गणेश ने अपने चूहों को आदेश दिया कि जाओ और जाकर इसकी साड़ी को बिल में छुपा दो। चूहों ने उसकी साड़ी बिल में छुपा दी। जब बहू सुबह जल्दी उठी और साड़ी ढूँढने लगी, लेकिन साड़ी खूंटी पर नहीं थी। उसने इधर उधर देखा परंतु साड़ी उसे नहीं मिली। वह बैठकर रोने लगी। उधर उसका पति भी आ गया था। सास ने उसको आवाज लगाई, बहू देख मेरा बेटा आ गया। तब बहू ने कुछ नहीं बोला। सास ने फिर से आवाज लगाई। बहू ने बोला, माँ जी मेरी साड़ी नहीं मिल रही है, मैं बाहर कैसे आऊं? तब उसका पति कमरे के अंदर चला गया। वो उसे बिना साड़ी के देखकर उसे मारने लगा। कहने लगा कि बंद कमरे में से साड़ी कहाँ जाएगी। उतने में बुढ़िया माई भी अंदर आ गई। वह इधर उधर देखने लगी। उसे साड़ी का पल्लू चूहों के बिल में दिख गया। बुढ़िया माई कहती है, बहू सच कह रही थी, देख बेटा वह रही साड़ी चूहों के बिल में। इतना सुनते ही बहू ने सास के पैर पकड़ लिए और कहने लगी, माँ जी मुझे माफ कर दीजिए, मेरी करनी मेरे साथ में हर रोज भोजन चुरा कर खाती थी मैं और नाम चूहों का लगा देती थी, इसलिए गणेश जी ने मुझे सजा दी है। उसके बाद से ही वह उसे गणेश जी से अटूट लगाव हो गया। वह हर सुबह अपनी सास के साथ पूर्ण श्रद्धा भाव से भगवान श्री गणेश जी की पूजा करती और उन्हें लड्डू, मोदक, फल, मिठाई अनेक प्रकार के भोग लगाती। गणेश जी यह सब देखकर बहुत प्रसन्न हुए और उनकी कृपा से उनके घर में सुख समृद्धि आने लगी और वे सब खुशी खुशी अपना जीवन व्यतीत करने लगे।
बोलिए गणेश जी महाराज की जय।